सो Hello Guys, मेरा नाम है साजिद सैफ़ी और मेरे चैनल Technical Saifie में मैं आप सभी का तहे दिल से welcome करता हूं। वेल दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे मोबाइल की unboxing करने वाले हैं जो कि लगभग चौबीस हज़ार रुपये का है, सैमसंग का मोबाइल। और दोस्तों इस मोबाइल को मैंने पंद्रह हज़ार रुपये का बाई किया है। वेल जिस मोबाइल की हम बात करने वाले हैं वो है एक Refurbished Mobile, जैसा कि अभी आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, और ये मुझे अभी अभी डिलीवर्ड हुआ है। एंड गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो मेरा एक्सपीरियंस है Refurbished Mobile को लेकर वो किस तरह का है, और वीडियो के लास्ट में मैं आपको अपना सारा का सारा एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। और अभी फिलहाल हम इस मोबाइल की unboxing कर लेते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या कंटेंट देखने को मिलता है। तो चलिए अभी हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज ये है हमारा पार्सल। चलिए अभी हम बॉक्स को बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद हम देखेंगे कि अभी बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या कंटेंट देखने को मिलेगा। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं बॉक्स चारों तरफ से पैक है और काफी अच्छे से इसको पैक किया गया है। एंड चलिए अब हम इसकी सील को ब्रेक करते हैं। तो दोस्तों बॉक्स के अंदर सबसे पहले हमें मिलता है हमारा बिल। चलिए हम इसको साइड रखते हैं एंड बात करते हैं अभी मोबाइल के बॉक्स के बारे में। मोबाइल दोस्तों जैसा कि अभी आप देख रहे हैं बॉक्स के ऊपर आपको काफी सारी टेप लगी हुई दिखाई देगी। तो गाइस बॉक्स की हालत तो ज्यादा कुछ खास नहीं है। चलिए अभी हम बॉक्स को ओपन करते हैं एंड फाइनली देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या-क्या कंटेंट हमें मिलने वाला है। सो फाइनली गाइस हमने बॉक्स को ओपन कर दिया है एंड बॉक्स को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल और गाइस ये है कुछ डॉक्यूमेंट और दोस्तों ये है हमारा फोन। वेल ये सैमसंग की तरफ से आपको एक और कार्ड देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। और गाइस बॉक्स के अंदर दी गई है एक type C to type C data cable. And guys सबसे लास्ट में दिया है एक चार्जर जो कि 25 वॉट का है, जो कि टाइप सी के साथ आता है। चलिए हम बॉक्स के सभी कंटेंट को साइड करते हैं और अभी हम देखते हैं कि हमारा जो फोन है वो हमें कैसा दिखता है। मोबाइल दोस्तों अगर इस फ़ोन की अगर क्वालिटी की बात की जाए तो ये देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है और इसके ऊपर मुझे किसी तरह के कोई स्क्रैचेस वगैरह देखने को नहीं मिल रहे हैं। इसकी जो कंडीशन है वो एकदम नए फ़ोन के जैसी है, मोबाइल जैसा कि आप इजीली देख सकते हैं। चलिए फिलहाल एक बार हम फ़ोन को भी ऑन करके देख लेते हैं कि ये ऑन करने में किसी तरह का कोई problem तो नहीं कर रहा है। खैर यहाँ सैमसंग का लोगो तो आ चुका है जब तक कि हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है। चलिए हम इसके फिजिकल ओवरव्यू के बारे में भी देख लेते हैं। वेल दोस्तों सबसे पहले यहाँ आपको राइट हैंड साइड पे वॉल्यूम अप और डाउन के बटन दिए हैं और उसके बाद यहाँ पावर बटन दिया है और इसी पावर बटन के अंदर आपको फिंगरप्रिंट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। वेल अगर अदर साइड की बात की जाए तो अदर साइड में यहाँ सिम ट्रे का ऑप्शन देखने को मिलता है। एंड सो इस फोन के अंदर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है जिसमें कि एक तरफ आप दो सिम यूज कर सकते हैं और बाकी अदर साइड में आप यहाँ मेमोरी कार्ड को भी यूज कर सकते हैं। और टॉप पे आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक देखने को मिल जाएगा। एंड सो अगर वहीं बॉटम की बात की जाए तो बॉटम में आपको 3.5 पॉइंट mm का हेडफोन जैक, चार्जिंग पोर्ट और एक माइक का ऑप्शन और एक आपको मिलती है स्पीकर ग्रिल। एंड गाइस अगर बैक साइड की बात की जाए तो बैक साइड में आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है, वहीं आपको एक एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगी। चलिए फटाफट जल्दी से मैं इसका फुल सेटअप कर लेता हूं और उसके बाद हम बात करेंगे इस फोन के अंदर सॉफ्टवेयर के बारे में और बाकी की बातें हम वीडियो में आगे करेंगे। सो फाइनली गाइज मैंने अपने फ़ोन को सक्सेसफुली सेटअप कर लिया है। एंड गाइज इस फ़ोन को मैं काफ़ी देर से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग मुझे इसको यूज़ करते करते दो से तीन घंटे हो चुके हैं। वेल मैंने इस फ़ोन को आउटडोर में भी यूज़ कर लिया और इंडोर में भी यूज़ किया है। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारा का सारा अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ। चलिए पहले बात कर लेते हैं इस फ़ोन के बारे में। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इस फ़ोन के कुछ फीचर्स के बारे में और इस फ़ोन के बारे में। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊँगा कि आपको Refurbished Mobile बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में। वेल दोस्तों, इस फ़ोन के अंदर जो डिस्प्ले दी गई है वो सच में बहुत ही ज़्यादा कमाल की है और इसकी जो क्वालिटी है वो एकदम अमेजिंग है। वेल अगर इसकी डिस्प्ले साइज़ की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 6.7 इंच की फुल एच प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि एक सुपर एमोलेड पैनल के साथ आती है। वहीं अगर इसकी ब्राइटनेस की बात की जाए तो वो 420 निट्स तक इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस जाती है। वेल इसकी डिस्प्ले को लेकर मुझे किसी तरह की कोई शिकायत नहीं है। इसकी जो डिस्प्ले है वो सच में मुझे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग क्वालिटी की लगी। और दोस्तों, इस फोन के अंदर आपको सैमसंग की तरफ से आने वाला सैमसंग का वन you आई थ्री देखने को मिलता है। वहीं अगर एंड्रॉइड वर्जन की बात की जाए तो इसके अंदर आपको एंड्रॉइड इलेवन का सपोर्ट देखने को मिलेगा out of the box. And guys, अगर इसके सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का मुझे मिला सैमसंग गैलेक्सी F62 के अंदर। एंड इसके अंदर मुझे किसी तरह का कोई लैग इशू या फिर किसी तरह के कोई फ्रेम ड्रॉप वगैरह देखने को नहीं मिले। एंड इसके अंदर मैंने बीजीएमआई गेम वगैरह सारा का सारा ऑलरेडी मैं खेल चुका हूं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं पिछले दो से तीन घंटे से इसको यूज़ कर रहा हूं। और इसके अंदर जो फीचर्स वगैरह दिए हैं वो सैमसंग की तरफ से वो बहुत ज़्यादा कमाल के फीचर्स दिए हैं। एंड इसके अंदर आपको जो सैमसंग की तरफ से सिक्योर फोल्डर वगैरह मिलता है वो सारे के सारे फीचर्स आपको सैमसंग गैलेक्सी F62 के अंदर दिए हैं। वेल यहाँ फीचर्स के मामले में ये फ़ोन एकदम काफ़ी बढ़िया है और इसके अंदर आपको किसी तरह का कोई इशू नहीं होगा फीचर्स या फिर यूआई को लेकर। और गाइस, अगर परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इस फोन के अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया है वो फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर दिया है। इसके अंदर आपको सैमसंग की तरफ से आने वाला सैमसंग का एक्सिनोस 9825 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वेल अगर इसके अंतुतु बेंचमार्क स्कोर की बात की जाए तो लगभग पाँच लाख के आसपास इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर आता है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। वहीं अगर रैम की बात की जाए तो फिलहाल मेरे पास ये छह जीबी रैम वाला मॉडल है। इसके अंदर आपको एक एट जीबी रैम वाला मॉडल देखने को मिलेगा। अगर रैम टाइप की बात की जाए तो इसके अंदर आपको L P D D R four X type RAM देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। वहीं अगर स्टोरेज की बात की जाए तो इस फोन के अंदर आपको वन ट्वेंटी एट जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा। अगर स्टोरेज टाइप की बात की जाए तो इसके अंदर आपको U F S three point zero storage type देखने को मिलेगा। वेल यहाँ परफॉर्मेंस के मामले में ये फोन सच में मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा। खैर मैंने इसके अंदर जब बीजीएमआई गेम वगैरह खेला तो इसके अंदर आपको बीजीएमआई की ऑलमोस्ट सभी सेटिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। खैर मैंने इसके अंदर स्मूथ और एक्सट्रीम पे बीजीएमआई गेम को खेला, लेकिन यहाँ मुझे एक बात आपके साथ शेयर करनी है। खैर दोस्तों, बात यह है कि मेरे पास रियलमी का X50 Pro है, जिसके अंदर हमें स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर देखने को मिलता है। और गाइस, जब मैं अपने रियलमी X50 Pro के अंदर बीजीएमआई गेम खेलता हूँ स्मूथ प्लस एक्सट्रीम की सेटिंग पे, तो वहाँ जो मेरा एक्सपीरियंस था वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का था। बट जब मैंने स्मूथ प्लस एक्सट्रीम के साथ सैमसंग गैलेक्सी F62 के अंदर BGMI गेम खेला सेम सेटिंग के ऊपर, तो गाइस मेरा जो एक्सपीरियंस था वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहा जितना अच्छा मुझे मेरे Realme X50 Pro के अंदर मिलता है। तो दोस्तों मे भी हो सकता है कि ये एक ऑप्टिमाइजेशन का खेल हो, तो यहाँ हो सकता है कि अपडेट के थ्रू सैमसंग इसको फिक्स कर दे। चलिए सो फाइनली अभी बात करते हैं सैमसंग गैलेक्सी F62 के कैमरे के बारे में कि इसका जो कैमरा है मुझे कैसा लगा। वेल दोस्तों अगर कैमरे की बात की जाए तो इसका जो रियर कैमरा है वो सच में बहुत बहुत ज़्यादा अमेजिंग कैमरा है। गाइस मैंने रिसेंटली काफ़ी मोबाइलों की Unboxing की है और मैंने काफ़ी सारे मोबाइल चलाए हैं, बट सैमसंग गैलेक्सी F62 का जो कैमरा है वो मुझे इतना ज़्यादा इंप्रेसिव लगा जितना कि मुझे आज से पहले किसी का कैमरा नहीं लगा है इस बजट रेंज के अंदर। वेल इसका जो रियर कैमरा है अगर आप उससे पिक्चर क्लिक करते हैं, चाहे फिर आप इंडोर में क्लिक करें या आउटडोर में क्लिक करें या आप अंधेरे में करें या फिर उजाले में करें, आपको किसी तरह का कोई इशू नहीं होगा इसके कैमरे को लेकर। इसके कैमरे की क्वालिटी जो है वो सच में बहुत ज़्यादा अमेजिंग क्वालिटी निकल के आती है, जैसा कि आप स्क्रीन पर कुछ कैमरा सैंपल देख सकते हैं। वेल इसके अंदर आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है, तो गाइज वो भी काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी ले लेते हैं, जिसमें कि कैमरे सेटअप की बात की जाए तो एक बारह मेगापिक्सल का और पाँच पाँच मेगापिक्सल के दो कैमरे और देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि दोस्तों एक वाइड एंगल कैमरा है, एक डेप्थ सेंसिंग कैमरा है और एक मैक्रो शॉट कैप्चर करने के लिए आपको एक कैमरा मिल जाएगा सैमसंग गैलेक्सी F62 के अंदर। एंड गाइस अगर फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का इसके अंदर कैमरा दिया है, जो कि पर्सनली मुझे इतना ज़्यादा कुछ खास नहीं लगा। फ्रंट के कैमरे जैसे कि अक्सर एवरेज हमें देखने को मिलते हैं हर एक फ़ोन के अंदर, सैमसंग गैलेक्सी F62 का जो फ्रंट कैमरा है वो भी एवरेज है। आप इससे सेल्फी वगैरह जब भी क्लिक करते हैं तो आपको जो पिक्चर क्वालिटी मिलेगी वो एकदम एवरेज किस्म की ही मिलेगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बट इसका जो रियर कैमरा है वो एकदम ऑसम है। And guys Samsung Galaxy F62 के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है वो 7000 mAh की बैटरी दी गई है, जो कि 25 वॉट के फास्ट चार्जर के साथ आती है। तो दोस्तों बैटरी के मामले में ये फ़ोन एकदम पावरफुल है। अगर आप एक बड़ी बैटरी चाहते हैं तो अब आपके लिए ये फ़ोन बहुत अच्छा हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर कैमरा, डिस्प्ले क्वालिटी और प्रोसेसर वगैरह सभी कुछ बहुत ही अच्छी क्वालिटी के दिए हैं। और इसके अंदर जो परफॉर्मेंस वगैरह है आपको काफ़ी औसम मिलती है और इन सभी चीज़ों के साथ आपको 7000 mAh की बैटरी मिलती है। तो गाइज़ ये भी अपने आप में एक काफ़ी बड़ी बात हो जाती है इस फ़ोन को लेके। वेल अब फाइनली बात करते हैं इस फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में कि इसका डिज़ाइन मुझे कैसा लगा। वेल दोस्तों जैसा कि इसके अंदर आपको 7000 mAh की बैटरी मिलती है, तो गाइज़ अगर इसके डिज़ाइन की बात की जाए तो इसका जो डिज़ाइन है पर्सनली मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और इस फ़ोन के अंदर बस मुझे यही एक कमी नजर आई और वो है इसका डिज़ाइन। वेल जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा थिक है। इसकी अगर मोटाई की बात की जाए तो 9.5 mm की इसकी आपको मोटाई देखने को मिलती है। वहीं अगर इसके वेट की बात की जाए तो लगभग 218 ग्राम का इसका वेट है। तो गाइज इस फोन के अंदर वेट और इसकी जो मोटाई है वो बहुत ज़्यादा बल्कि है, इसीलिए इसका जो डिज़ाइन है वो बहुत ज़्यादा मुझे ख़राब लगा। खैर अगर सैमसंग कंपनी चाहती तो इसके जो कॉर्नर वगैरह हैं उनको काफ़ी अच्छे से और मॉडिफाई करके और थोड़ा बेहतर इसका डिज़ाइन बना सकती थी। बट दोस्तों अभी फ़िलहाल अगर इसके डिज़ाइन की बात की जाए तो इसका डिज़ाइन मुझे पर्सनली बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। वेल इसके डिज़ाइन को छोड़कर बाकी सब कुछ इस फ़ोन के अंदर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। इसकी डिस्प्ले क्वालिटी मुझे बहुत पसंद आई और ख़ास करके इसका जो कैमरा है वो तो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है।
और दोस्तों अगर इसके फिंगरप्रिंट और फेस लॉक की बात की जाए तो वो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया काम करता है। जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसका फिंगरप्रिंट एक बार में ही हमारे फ़ोन को अनलॉक कर देता है। वहीं अगर फेस लॉक की बात की जाए तो फेस लॉक भी इस बार सैमसंग ने काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया है इस फ़ोन के अंदर। मैंने पहले और भी सैमसंग के काफ़ी फ़ोन यूज़ किए हैं जिनके अंदर जो फिंगरप्रिंट और फेस लॉक था वो इतना ज़्यादा फास्ट नहीं था, बट इस फ़ोन के अंदर फिंगरप्रिंट और फेस लॉक मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा और ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट वर्क करते हैं दोनों ही। एंड फाइनली दोस्तों अभी बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। मोबाइल दोस्तों फिलहाल मेरे पास जो ये छह जीबी रैम वाला मॉडल है फ्लिपकार्ट के ऊपर आपको ये चौबीस हज़ार रुपये का मिलेगा। और वहीं अगर इसके आठ जीबी रैम वाले मॉडल की बात की जाए तो वो आपको लगभग छब्बीस हज़ार रुपये का फ्लिपकार्ट के ऊपर मिल जाएगा। एंड फाइनली दोस्तों अब बात करते हैं कि मैंने इस फ़ोन को कितने रुपये का बाई किया। तो मैंने इस फ़ोन को पंद्रह हज़ार रुपये का बाई किया था। और जैसा कि दोस्तों मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था कि ये एक Refurbished Mobile है। एंड फाइनली अभी बात करते हैं कि आपको Refurbished Mobile buy करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मोबाइल दोस्तों जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख रहे हैं, मैंने आपको इस मोबाइल के बारे में ऑलमोस्ट सभी कुछ बताया और जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है इस फ़ोन को लेकर दो से तीन घंटे का, वो सारा का सारा मैंने आपके साथ शेयर किया। एंड फाइनली अब बात करते हैं कि आपको बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए एक Refurbished Mobile. वेल दोस्तों जैसा कि अभी आप मेरे पास जो ये Samsung Galaxy F62 phone देख रहे हैं जो कि एक Refurbished Mobile है, मेरे पास ये फ़ोन काफ़ी अच्छी कंडीशन में मुझे मिला है। तो दोस्तों इस फ़ोन की कंडीशन को देखे और इस फ़ोन के बेस्ड पे और जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है उसको देख के तो मैं आपको यही सजेशन देना चाहूँगा, अगर आपको इस तरह की डील मिल रही है, आपको कोई नया फ़ोन सस्ते में मिल रहा है तो आप उसको बाई कर सकते हैं। मेरा जो एक्सपीरियंस है Refurbished Mobile को लेके वो काफ़ी अच्छा रहा है और मुझे किसी तरह की कोई problem नहीं रही है। हाँ गाइस, इसके बॉक्स की जो पैकेजिंग वगैरह थी वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी जितनी की होनी चाहिए। बढ़िया फ़ोन की अगर बात की जाए और चार्जर की बात की जाए जो कि इसकी एक्सेसरीज वगैरह है उन सभी की अगर बात की जाए तो वो एकदम काफ़ी बढ़िया कंडीशन के अंदर मुझे मिली। इसकी जो चार्जिंग स्पीड वगैरह है वो सारी की सारी मैंने test करके देख ली, मुझे किसी तरह का कोई इशू इसके अंदर नज़र नहीं आया। और वहीं अगर इसकी क्वालिटी की बात की जाए तो इसकी जो क्वालिटी है वो भी मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी, किसी तरह के स्क्रैचेस वगैरह मुझे इस फ़ोन के ऊपर नहीं मिले। तो इस हिसाब से जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो Refurbished Mobile को लेकर वो बहुत ही ज़्यादा शानदार रहा है। अगर आप भी फ्यूचर में Refurbished Mobile को बाई करना चाहते हैं तो आप बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा एक्सपीरियंस जो कि Samsung Galaxy F62 के साथ रहा और मैंने आपको इस वीडियो के अंदर ऑलमोस्ट सभी कुछ शेयर कर दिया है कि आपको Refurbished Mobile buy करने चाहिए या नहीं करने चाहिए। अगर आप Samsung Galaxy F62 mobile को बाई करना चाहते हैं तो आपको ये मोबाइल बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको ये भी सब कुछ डिटेल्स में बता दिया है। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।